प्यारे दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का अपने इस YouTube channel topper Galaxy पर। तो आज के इस वीडियो पे हम बात करेंगे 12th Physics के अंतर्गत कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की, जो कि आप लगातार कमेंट करते हैं कि भैया Physics पर वीडियो लाइए, यानी कि Physics के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फिर चाहे आपका ऑब्जेक्टिव हो या आपका डेरिवेशन हो, ठीक है। ऐसे ही केमिस्ट्री की भी आप बात करते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में आपको यहाँ पर क्या क्या चीज़ें देखने मिलने वाली हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात पहले समझ लीजिए। इस वीडियो में आपको बताए जाएंगे 40 सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव जो कि आपकी संपूर्ण बुक से होने वाले हैं। इसके अलावा साथ ही मैं आपको इसी में 45 और ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन, यानी कि जिसमें आपका डेरिवेशन, ठीक है, थ्योरी के क्वेश्चन और आपके अति लघुत्तरीय यानी कि जो शॉर्ट वाले क्वेश्चन होते हैं वो आपके होने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा आपका ये इंपॉर्टेंट है, आपको पूरा अंत तक देखना है। पहले हम लोग यहाँ पर जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो कि 40 होंगे और फिर आपको 45 क्वेश्चन और बताए जाएंगे, ठीक है। तो समझ सकते हैं ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट, जो बच्चे अभी तक Physics में कुछ अच्छा नहीं पढ़ पाए हैं, इस वीडियो को देख करके अगर आप इतना तैयार कर लेते हैं तो आपका बहुत ही अच्छा नंबर आने वाला है। बाकी आपको अदर टॉपिक जो है जो नेक्स्ट जैसे न्यूमेरिकल हो गया, इन पर वीडियो आपको मिलते रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं यार, आज के इस वीडियो को पूरा आप लोग अंत तक पहले देखिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि विद्युत फ्लक्स का मात्रक है। अभी तक आपने इस क्वेश्चन को अगर नहीं तैयार किया तो समझ लो कि ऑब्जेक्टिव में एक नंबर आपका कट जाएगा, क्योंकि भाई ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि board एग्जाम में लगभग हर एक साल किसी न किसी पेपर के सेट में 100% गारंटी के पूछा जाता है। अब आपको ऐसे बोलेंगे भैया आ, कितने सेट बनते हैं, तो देखिए आपका यूपी board की अगर हम बात करें तो Physics में लगभग 7 सेट, ऐसे ही केमिस्ट्री में आपका 7 सेट जो कि अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में आता है, और ऐसे में किसी न किसी सेट में भाई क्वेश्चन ये रखे मिलेंगे आपको, जो 40 क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव बता रहा हूँ, तो इसलिए कह रहा हूँ काफी महत्वपूर्ण है। चलो तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखो तो हो जाएगा वोल्ट मीटर, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी में आप लोग इसमें टिक कर लीजिए, सेकंड ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न देखिए दिया गया है कि 8 कूलाम ऋण आवेश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी, बताओ। देखिए जैसे कि ये न्यूमेरिकल है और इस क्वेश्चन के आने के चांस बहुत ज़्यादा हैं, मतलब समझ लो कि 40 क्वेश्चन बता रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये आपका अति लघुत्तरीय यानी एक नंबर का जो क्वेश्चन आता है उसमें पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव के अलावा, तो इसको सॉल्व भी आपको करना पड़ सकता है। तो देखिए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बताने हैं, नंबर मतलब इलेक्ट्रॉनों की संख्या, तो क्या करेंगे, एक इलेक्ट्रॉन का जितना चार्ज होता है, जैसे होता है 1.6 गुणे टेन पावर माइनस नाइनटीन कूलाम, उसको क्या करेंगे यहाँ पर भाग करा देंगे आप, ठीक है, 8 में, और जितना वैल्यू आएगा वही आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको कर देना है ऑप्शन फर्स्ट में, पहला विकल्प, ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चांदी का परावैद्युतांक यानी के का मान क्या होता है? तो भाई यहाँ पर आपको लगाना है के जो होगा यहाँ पर इसमें इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक है, अनंत। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट प्रश्न देखिए यहाँ पर दिया गया क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है निम्नलिखित में से धारिता का मात्रक बताओ। धारिता यानी कि जिसे आप सी बोलते हैं ना, तो भाई इसका होता है क्या, धारिता का मात्रक। अब यहाँ पर काफी सारे बोलेंगे यार धारा तो नहीं है, कंफ्यूज हो जाएँगे आप लोग, तो भाई एम्पियर लगा के आप चले आओ, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ए, हो जाएगा कूलाम प्रति वोल्ट, क्योंकि देखो आपने पढ़ा होगा C बराबर क्या पढ़ा था, Q अपान V, फार्मूला हमने पढ़ा था ना C बराबर, तो Q क्या है आपका कूलाम, मतलब आवेश है, इसका मात्रा कूलाम हो गया, V आपका विभवांतर वोल्ट, तो भाई कूलाम प्रति वोल्ट यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर फोर इसमें राइट हो जाएगा। तो मात्रक से एक दो क्वेश्चन पक्का बनेंगे ऑब्जेक्टिव में, याद रखना। अगला क्वेश्चन देखो, 50 ओम प्रतिरोध के धात्विक तार को खींचकर उसकी लंबाई के रात दोगुनी कर दी जाती है। यहाँ पर पॉइंट में ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोगुनी कर देते हैं तो तार का जो नया प्रतिरोध तैयार होगा वो कितना हो जाएगा। अब देखो काफी महत्वपूर्ण है, इसको एक ट्रिक से याद रखना आपको। अगर तार की लंबाई को दो गुना किया जाता है तो भैया प्रतिरोध कितने गुना हो जाएगा, तो चार गुना, इतना याद रखना। बस इतना समझ लो, इस प्रकार के क्वेश्चन को हमेशा आप लोग ऐसे ही करके आना। मतलब 50 ओम है तो भाई 50 का चार गुना कितना हो जाएगा, 200 ओम, ये चीज याद रहे तो आपका ये बन जाएगा। तो यहाँ पर सी नंबर विकल्प आपका सही है, ठीक है, या कहें तो तीसरा ऑप्शन। चलो नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखो, प्रेरकत्व का मात्रक भाई आपको पता है हेनरी होता है, ठीक है ना, बोलेंगे भैया हेनरी होता है, लेकिन पूछ रहा है कि प्रेरकत्व का मात्रक है जो कि इसमें विकल्प में हेनरी नहीं दिया गया, तो अब भैया हो जाएगा ओम सेकंड, इसमें याद रखना। तो स्वप्रेरकत्व का मात्रक हेनरी होता है, प्रेरकत्व का मात्रक यहाँ पर आप क्या करेंगे, ओम सेकंड कर देंगे, ठीक है। इसके बाद देखो अब क्वेश्चन है स्वप्रेरकत्व के मात्रक यहाँ पर हेनरी, जो कि मैंने बताया कि स्वप्रेरकत्व का मात्रक हेनरी होता है, लेकिन आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि हेनरी के समतुल्य यानी कि हेनरी के ही बराबर इनमें से कौन सा ऐसा मात्रक है जो कि होगा। याद रखना इसमें लगाएँगे आप वोल्ट सेकंड प्रति एम्पियर, ठीक है ना, यहाँ पर इसको ध्यान दीजिएगा, प्रति, प्रति के बाद क्या है, एम्पियर है, तो वोल्ट सेकंड प्रति एम्पियर, ठीक है, इतना याद रखना, एम्पियर आपका लास्ट में होगा। तो भाई ये आपका हेनरी के बराबर या हेनरी के समतुल्य होता है, तो सेकंड ऑप्शन इसमें सही है। नेक्स्ट देखो, लेंज का नियम आपने पढ़ा होगा, तो लेंज का नियम जो है किसके संरक्षण पर कार्य करता है बताओ। तो ये किसके संरक्षण पर आधारित होता है, तो भाई होता है ऊर्जा संरक्षण। किस पर, ऊर्जा संरक्षण। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड सही है। नेक्स्ट देखो, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक। देखो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, इसमें आपको बताना है, देखिए मात्रक से ज्यादातर क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं और कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव में पक्का आता है जो कि मात्रक किससे रिलेटेड होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करें तो इसका हो जाएगा एम्पियर मीटर स्क्वायर, ठीक है, ये आपका जो सेकंड नंबर विकल्प है, इसको कर लेना। ये क्या है, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक है। इसके बाद एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखो, कह रहा है कि one upon under root Naught mu naught, इसका मात्रक बताओ। देखो इसमें एक चीज याद रखना, ये जो वैल्यू होती है कभी कभी पूछ लेता है क्वेश्चन की one upon under root epsilon naught mu naught का मान बताओ, तब मान क्या होगा भाई, तो मान होता है सी के बराबर, यानी सी क्या है, प्रकाश की चाल, और आपको पता है प्रकाश की चाल का मान होता है तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड। अब बताओ यहाँ पर क्या मात्रक लगा है, तो बोलेंगे भैया मीटर प्रति सेकंड। तो इसमें अब देखो विकल्पों में कौन सा है, तो सेकंड नंबर, तो भाई यही सही हो जाएगा, याद रखना ये आपका सही है। और इसका जो पूरे का वैल्यू होता है वो प्रकाश की चाल यानी सी के बराबर होता है, तो कभी-कभी ये भी पूछता है, तो ये भी याद रखना, ठीक है ना, ये इनके बीच में रिलेशन है। तो सेकंड नंबर सही है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला देखो, विद्युत चुंबकीय तरंगों की प्रकृति कैसी होती है, तो ये आपकी कैसी होती है, अनुप्रस्थ या अनुदैर्घ्य। तो अनुप्रस्थ प्रकृति की होती है, यानी कि आपके पास फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर सही है, ठीक है, पहला विकल्प। इसको कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला देखो, न्यूनतम आवृत्ति की विद्युत चुंबकीय तरंग है। देखो न्यूनतम की बात कर रहा है, ठीक है ना, अधिकतम नहीं है यहाँ पर, न्यूनतम यानी कम से कम, तो कम से कम की बात कर रहा है यानी कि न्यूनतम आवृत्ति, तो यहाँ पर आपको लगाना है ऑप्शन नंबर फोर्थ में माइक्रो। जैसा कि आप नाम से भी पहचान सकते हैं, माइक्रो मतलब क्या होता है, बहुत ही छोटा सा पार्ट, ठीक है, किसी भी वस्तु का बहुत ही छोटा हल्का पार्ट, ठीक है, तो ये क्या होता है माइक्रो, मिनी माइक्रो, आपने इसको जरूर सुना होगा। तो आपका माइक्रो तरंगे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला देखिए, तेरह नंबर कह रहा है सबसे अधिक आवृत्ति का तरंग आ, की तरंग है, तो सबसे अधिक आवृत्ति है ना, आप सबसे ज्यादा की बात कर रहा है, तो अधिक में आप लगाएंगे गामा तरंगों में, ठीक है, यानी कि आपको गामा तरंगे इसमें कर देना है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला है जब कोई तरंग किसी माध्यम से में प्रवेश करती है तो परिवर्तन नहीं होता, मतलब ऐसा कौन सा तरंग है जब कोई किसी माध्यम में, मतलब एक माध्यम से दूसरे माध्यम बोले तो सघन से विरल में, है ना, ऐसा होता है ना, जैसे जल से वायु में, तो अगर माध्यम चेंज होता है तो उसमें क्या नहीं बदलता, तरंग की आवृत्ति नहीं बदलती, तरंग दैर्घ्य नहीं बदलता है, तरंग का वेग या तरंग का आयाम। तो राइट आंसर लगा लीजिए तरंग की आवृत्ति, ठीक है ना, फ्रिक्वेंसी आपकी नहीं चेंज होगी। पंद्रह नंबर देखो कह रहा है यदि सघन माध्यम में आपतन कोण जो होता है आई, आ, क्रांति कोण यानी कि सी जो क्रिटिकल एंगल आपका होता है, ये क्या हो बराबर हो, तो भाई अपवर्तन कोण यानी आर का मान क्या हो जाएगा बताओ, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नब्बे डिग्री। कितना होता है नाइन्टी डिग्री, तो ऑप्शन नंबर सी पे आप लोग टिक कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, कह रहा है इसमें दो लेंस जिनकी कह रहा है शक्तियां फोर डी, डी का मतलब होता है डायप्टर, लेंस की क्षमता का मात्रा क्या होता है डायप्टर, तो फोर डी है और एक दूसरा लेंस है इसमें, दो लेंस कह रहा है ना शुरू में, एक है दूसरा माइनस टू डी। अगर ये दोनों टच में रखे हैं, मतलब आपस में कह रहा है संपर्क में रखे हैं, तो संयुक्त लेंस की शक्ति यानी कि इन दोनों को मिलाकर जो लेंस बनेगा इन दोनों क्षमताओं को मिलाकर जो लेंस बनेगा भैया उसकी शक्ति कितनी होगी बताओ। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, इसको दोनों को जोड़ देना है। जब आप दोनों को जोड़ेंगे तो आपको पता है कि यहाँ पर टू डी ही बचेगा और इसमें आपका सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक माइनस की वैल्यू है तो भाई आप फोर डी से माइनस टू डी हटाएंगे तो टू डी ही बच जाएगा। नेक्स्ट देखो सत्रह नंबर क्वेश्चन है, किसी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी यानी एफ एवं वक्रता त्रिज्या में संबंध टेंथ में आपने पढ़ के आया है, ठीक है ना। एफ बराबर क्या होता है, आर बाई टू होता है, ठीक है, एफ बराबर आर बाई टू। तो भाई आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ऑप्शन थर्ड, इसको कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस रंग के प्रकाश का वेग जल में सबसे अधिक होता है बताओ। तो लाल रंग, पीला, हरा, बैंगनी जो भी है इसमें आप देख लीजिए, यहाँ पर राइट आंसर आपको लाल रंग लगा देना है, यानी कि आपको पता है कि जो लाल रंग के प्रकाश होता है वो बहुत ही दूर तक दिखाई देता है। आप देखेंगे कोहरा में धुंध जब भी होती है तो आप देखेंगे कि मतलब जो अलर्ट करने के लिए हमेशा लाल बत्ती का यूज होता है, जो कि आपको पता है कि वो जो लाल कलर है ना वो बहुत ही दूर तक दिखाई देता है, कितना भी मतलब कोहरा हो, धुंध हो, तो उसमें भी क्या होता है, लाल रंग दिखाई देता रहता है। तो भाई यहाँ पर ये क्या है, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट देखेंगे, अगला है आपका उन्नीस नंबर, वह घटना जो प्रकाश की अनुप्रस्थ तरंग प्रकृति दर्शाती है उसको क्या बोलते हैं, व्यतिकरण, विवर्तन, ध्रुवण, अपवर्तन। तो आपको बता दें जो अनुप्रस्थ तरंग प्रकृति दर्शाती है ऐसी घटना को हम क्या बोलते हैं, तो बोलते हैं ध्रुवण, ठीक है ना। तो आप लोग इसमें टिक कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कह रहा है बीस नंबर, ध्रुवण कोण यानी पी और क्रांति कोण यानी सी, इन दोनों के बीच संबंध तो यह होता है tan P equal to cosec C, ठीक है, ये आपका पहला विकल्प इसमें राइट हो जाएगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहा है किसी गतिमान कण से संबद्ध डी ब्रॉगली तरंग की तरंग दैर्ध्य निर्भर नहीं करती, तो द्रव्यमान पर, आवेश पर, वेग पर या संवेग पर। तो देखो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी आवेश, ठीक है ना, चार्ज, तो इसको कर लीजिएगा आप लोग। अगला देखिए बाईस नंबर क्वेश्चन है, फोटान का विराम द्रव्यमान होता है, फोटान का विराम द्रव्यमान कितना होता है, तो यहाँ पर आपका शून्य, ठीक है ना, ये शून्य होता है, तो इसमें आप लोग डी नंबर कर लीजिए। अगला देखो तेईस नंबर क्वेश्चन है, लैम्डा जो कि तरंग दैर्घ्य होता है, ठीक है ना, लैम्डा के फोटान की ऊर्जा बताओ कितनी होती है, तो यहाँ पर आपको लगाना है एच सी अपॉन लैम्डा। देखो H C upon lambda, H क्या है बोलेंगे तो ये होता है प्लांक नियतांक, ठीक है ना, इसको बोलते हैं भैया प्लांक नियतांक, याद रखना एच को, जहां सी प्रकाश की चाल और लैम्डा आपका क्या है, तरंग दैर्घ्य होता है। इसके बाद देखो चौबीस नंबर क्वेश्चन है, जस्ते की सतह से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन हेतु निम्नलिखित में से कौन सा विकिरण अत्यधिक प्रभावी होता है, तो यहाँ पर आपको लगाना है ऑप्शन डी यानी पराबैंगनी प्रकाश पर, ठीक है ना। आपने देखा होगा प्रकाश वैद्युत प्रभाव जब आप पढ़ेंगे तो एक धातु की कोई मान लीजिए सतह है, ठीक है ना, और इसमें क्या है, इलेक्ट्रॉन है, तो इसमें क्या होता है, जो प्रकाश किरणें डाली जाती हैं वो पराबैंगनी प्रकाश होता है, जिससे कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये धातु की सतह पर उत्सर्जित हो जाए या आ जाए। तो आपका ऑप्शन फोर जो है यहाँ पर करेक्ट है।
पच्चीस नंबर, निम्नलिखित में निम्नलिखित कण एक ही वेग से गतिमान है मतलब एक वेग से चल रहे हैं, जो कि प्रोटॉन हो गया, ड्यूट्रॉन हो गया, अल्फा कण हो गया, न्यूट्रॉन। तो कह रहा है न्यूनतम डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य वाला कण इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा अल्फा कण, ठीक है ना, अल्फा कण आप लोग राइट कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा का मान कितना होता है? तो हाइड्रोजन परमाणु की जो आयनन ऊर्जा होती है वो होती है माइनस तेरह दशमलव छह ई बी। ई बी का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन, और कमेंट में एक बार जरूर आप लोग बताइएगा कि आप 40 ऑब्जेक्टिव में से कितने कर पाते हैं, और जो आपको 45 और क्वेश्चन बताने वाला हूं आप उनको जो है किस कितने क्वेश्चन आप उनमें से तैयार कर लिए हैं, और अपनी तैयारी का आप अंदाज़ा भी लगा सकते हैं कि किस प्रकार से आपकी जो प्रिपरेशन है वो चल रही है। तो इसका आपको लगा देना एच अपान टू पाई, ये आपका सही है ऑप्शन सेकेंड, ठीक है। नेक्स्ट देखो, परमाणु के अंदर अल्फा कण किस बल के कारण प्रेरित होते हैं? तो ये होते हैं कूलाम बल से। कौन से बल से भाई? कूलाम बल। तो यहाँ पर आपको लगा देना है ऑप्शन नंबर थर्ड पर, ठीक है, ये आपका सही है। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन देखो, एक A M U, A M U का मतलब होता है एटॉमिक मास यूनिट, परमाणु द्रव्यमान मात्रक जिसे आप बोलते हैं। एक ए एम यू के तुल्य ऊर्जा है, इसके बराबर ऊर्जा कितनी होती है? तो 931 एम ई वी, ठीक है ना, ये आपका मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होता है। तो 931 आपका यहाँ पर सही है एम ई वी में। इसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन नाभिक की बंधन ऊर्जा है, हाइड्रोजन नाभिक की बंधन ऊर्जा का मान, तो यहाँ पर आपके सामने विकल्प दिए गए हैं जिसमें जीरो आपको कर देना है, ठीक है ना, सेकंड ऑप्शन सही है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, कह रहा है इसमें कि कण, ऐसा कण जो कि 92 यू दो सौ अड़तीस यूरेनियम, ठीक है ना, ये इसका परमाणु क्रम, क्रमांक ही हो गया 92 और परमाणु द्रव्यमान 238 के नाभिक में नहीं उपस्थित है। क्या नहीं उपस्थित है भाई? तो यहाँ पर आपका इसमें नहीं पाया जाएगा बानवे इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, ये आपका सही है। इसके बाद है जीरो केल्विन, देखो यहाँ पर ये के है, ओके मत समझिएगा, जीरो केल्विन है ये। जीरो केल्विन ताप पर शुद्ध अर्धचालक है, बताओ जीरो केल्विन ताप पर शुद्ध अर्धचालक क्या होता है? तो ये होता है विद्युत रोधी। क्या होता है? विद्युत रोधी होता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, एक एन टाइप अर्धचालक होता है, तो भाई ये धनावेशित, ऋणावेशित, उदासीन, इनमें से क्या हो सकता है? तो ये होता है आपका धनावेशित। एन टाइप में क्या होते हैं? धनावेश। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि पी प्रकार का अर्धचालक बनाने के लिए शुद्ध जर्मेनियम में मिलाया जाने वाला अपद्रव्य, अपद्रव्य का मतलब होता है अशुद्धि, क्या होता है भाई? अशुद्धि होता है, याद रखना, ठीक है ना। तो ऐसा मतलब कोई अर्धचालक जिसमें आप लोग जर्मेनियम मिला रहे हैं उसका जो अशुद्धि होगी वो कौन सी होगी? तो भाई इसमें आपको एल्यूमिनियम मिलाना, क्या मिलाना है? एल्यूमिनियम। यानी कि अगर आपको पी प्रकार का अर्धचालक बनाना है अगर, तो आप क्या करेंगे, शुद्ध जर्मेनियम में एल्यूमिनियम मिला देंगे, तो ये जो चालक बनेगा जर्मेनियम में एल्यूमिनियम मिलाने पर वो बन जाएगा पी टाइप का, ठीक है ना। तो इतना आप लोग याद रखिएगा।
इसके बाद देखो क्वेश्चन करा है पीएन संधि डायोड के अवक्षय परत में क्या होता है? तो भाई ना तो इलेक्ट्रॉन होते हैं और ना ही कोटर होता है। अवक्षय परत किसे बोलते हैं? जैसे एक तरफ आपका पी टाइप का अर्धचालक है और एक टाइप का एन टाइप का अर्धचालक है, ठीक है ना, एन टाइप का, और ये जो बीच का स्थान होता है इसको बोलते हैं अवक्षय परत, ठीक है ना। यहाँ पर ना ही इलेक्ट्रॉन और ना ही कोटर, कोटर होता है खाली स्थान को बोलते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी कण का संवेग दोगुना कर दिया जाए तो उसकी डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य कितनी होगी? तो भाई अपवर्तित रहेगी चार गुनी दो गुनी या आधी, तो यहाँ पर आपको लगाना है आधी हो जाएगी, कितनी हो जाएगी? आधी, तो आपका चौथा विकल्प इसमें करेक्ट है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखो, दो परमाणुओं के परमाणु क्रमांक समान है परंतु परमाणु द्रव्यमान भिन्न भिन्न है, तो वे होंगे कैसे होंगे? तो भाई इसमें आपने नाइन्थ क्लास में ही पढ़ लिया है, अगर परमाणु क्रमांक बराबर है तो क्या हो जाएंगे? समस्थानिक। क्या होंगे भाई? समस्थानिक। तो I hope आप समझ गए होंगे समस्थानिक समभारिक। समभारिक उसे बोलते हैं जैसे परमाणु द्रव्यमान बराबर हो, ठीक है ना, मतलब समान हो। तो समस्थानिक यानी कि हो जाएगा आपका परमाणु क्रमांक की बात कर रहा है, क्योंकि परमाणु क्रमांक ही आपके इसके क्या है, इक्वल है, समान है। तो I hope समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखो अगला क्वेश्चन है, सूर्य की विकिरण ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो ये सूर्य में आपको पता है कि नाभिकीय संलयन की ऊर्जा जो है काम करती है, ठीक है ना, सूर्य की विकिरण ऊर्जा में। तो राइट आंसर आप लगाइए ऑप्शन डी में, यानी चौथा विकल्प नाभिकीय संलयन। अगला क्वेश्चन, डॉपलर प्रभाव निर्मित होता है यदि, डॉपलर प्रभाव ये भी आपने पढ़ा होगा, तो आपका यहाँ पर राइट है स्रोत की गतिशील, अगर गतिशील है या संसूचक गतिशील है, दोनों आपके विकल्प इसमें सही हैं, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड। लेकिन यहाँ पर हम लोग एक को टिक कर सकते हैं, इससे अच्छा है कि हम तीसरा विकल्प चुन लें, यानी कि फर्स्ट और सेकंड दोनों, ठीक है ना, तो तीसरा ऑप्शन आपका सही है। लास्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने दिया गया, नेत्र की, नेत्र लेंस की प्रकृति कैसी होती है? तो नेत्र लेंस की जो प्रकृति होती है वो अभिसारी प्रकृति होती है। कैसी? अभिसारी, ठीक है ना। नेत्र लेंस यानी कि जो आंखों में आप चश्मा यूज करते हैं उसका लेंस जो होता है वो अभिसारी प्रकृति का होता है। इसके बाद आइए, अब 40 क्वेश्चन यहाँ से हो गए, ठीक है, आपकी ये ऑब्जेक्टिव टाइप के टोटल, ठीक है, 40 में कि, कितने आप सही किए कमेंट करिएगा। अब आइए बात करते हैं 45 आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट, एकदम कह सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपके होने वाले हैं 45। संपूर्ण बुक से ये भी बताए जाएंगे, और अगर आप इतना कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छे नंबर आपके आने वाले हैं। और आप अगर इसी प्रकार से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का नोट्स चाहते हैं पूरा, ठीक है ना, हैंड रिटन नोट्स आप इसी प्रकार से सारे के सारे क्वेश्चन का चाहते हैं और सारे subject of physics, chemistry, biology, Hindi, English, तो आप स्क्रीन पर जो आपको दिख रहा है ना, इस दिए गए नंबर पर आप कांटेक्ट करके व्हाट्सअप नंबर पर आप जो है मैसेज करके ये सारे के सारे नोट्स ले सकते हैं, ठीक है ना, और सारे क्वेश्चन आपको सोल्यूशन के साथ मिलेंगे उन नोट्स में। तो चलो पहले चैप्टर से शुरुआत करते हैं। पहला चैप्टर है वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र। इसमें कौन कौन से टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो देखिए।
और सारे क्वेश्चन तैयार कर लेना। फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है, वैद्युत फ्लक्स से क्या तात्पर्य है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये दो नंबर का क्वेश्चन आएगा। इसके बाद है वैद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में तीव्रता का व्यंजक ज्ञात कीजिए, पाँच नंबर का ये क्वेश्चन है, ठीक है ना, पूरा लॉन्ग डेरिवेशन आएगा ये इस चैप्टर से। इसके बाद तीसरा यहाँ पर है स्थिर वैद्युत में गॉस की प्रमेय, गॉस की प्रमेय तीन नंबर का आता है, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला है वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किए गए कार्य का सूत्र, तो ये आपका यहाँ पर दो से तीन नंबर का क्वेश्चन ये भी है। तो टोटल चार क्वेश्चन जो कि मतलब आप कह सकते हैं कम से कम आपको बता रहा हूं, ठीक है ना, इससे बिल्कुल कम नहीं हो सकते, ये चार से पांच क्वेश्चन इस चैप्टर से बिल्कुल तैयार आपको होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद अगला चैप्टर आता है आपका स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता, ठीक है, सेकंड। इसमें देखो कितने क्वेश्चन हैं, तो पहला यहाँ पर समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता भाई पांच नंबर का, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला है विलगित गोली चालक की धारिता जो कि सी बराबर four pi epsilon naught R, ये आपको प्रूव करने के लिए आएगा, काफी महत्वपूर्ण है। वैद्युत विभव को समझाइए, ये भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण परिभाषा है। अगला चैप्टर है विद्युत धारा, इसमें से तैयार करना है किरचॉफ के दोनों नियम, पहला नियम और दूसरा दो नियम है ना, दोनों को तैयार करना है। अगला धारा घनत्व और अनुगमन वेग में संबंध, ठीक है ना, ड्रिफ्ट वेलोसिटी हो गया। इनमें दोनों में देखिए रिलेशन हमेशा पूछा जाता है, यानी कि धारा घनत्व जो कि आपको पता है जैसे डिनोट करते हैं, और अनुगमन वेग वीडी जो होता है, ठीक है ना, तो इन दोनों में क्या रिलेशन होता है, ठीक है ना, इसको आपको प्रूव करने के लिए पूछता है। और इन सभी का सोल्यूशन मैं करा चुका हूँ, बाकी नोट्स अगर आप लेंगे जो मैंने बताया उसमें आपको मिलेगा पूरा। व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत ये आपको बताना, व्हीटस्टोन सेतु आपका किरचॉफ के नियम से ही है, ठीक है। अगला चैप्टर है गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व। देखो गतिमान आवेश और चुंबकत्व, यहाँ पर चुंबक से रिलेटेड क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, और इसमें देखो पहला ही क्वेश्चन आपके सामने है, लारेंज बल को समझाइए, काफी महत्वपूर्ण है। बायो सावर्ट का नियम भाई तीन नंबर में आएगा, ठीक है ना, ये तीन नंबर में क्वेश्चन हमेशा पूछता है इसको, कभी कभी हो सकता है पांच नंबर में आएगा तो इसके साथ एक और क्वेश्चन ऐड कर देगा, ठीक है ना, तो याद रखना। दो समांतर धारावाही चालकों के लिए बल का सूत्र निकालो, ये आपका मोस्ट important question है। इसके बाद एक वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र, ये काफी महत्वपूर्ण है। अगला चैप्टर है चुंबकत्व एवं द्रव्य, इसमें आपको तैयार करना चुंबकीय बल रेखाओं के गुण। अगला है स्थायी चुंबक, विद्युत चुंबक से आप क्या समझते हैं, स्थायी चुंबक के बारे में और विद्युत चुंबक के बारे में देख लो, थ्योरी के साथ पूरा बता रहा हूँ, थ्योरी और डेरिवेशन साथ साथ। न्यूमेरिकल की बात आप मत करिए, न्यूमेरिकल आपको मैं एक एक वीडियो में प्रोवाइड लगातार करा रहा हूँ, न्यूमेरिकल की क्लासेस आपकी चल भी रही हैं। तो जितने भी बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए एक बार प्लीज़ कर लीजिएगा, ताकि आने वाला वीडियो आपसे मिस ना हो और सारे के सारे एकदम अच्छी सीरीज आपकी चल रही है न्यूमेरिकल की, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट देखते हैं, अगला चैप्टर आपके सामने है वैद्युत चुंबकीय प्रेरण, इसमें आपको तैयार करना है सत्रह नंबर क्वेश्चन, फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी नियम जो है आपको फैराडे के नियम तैयार कर लेना है इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन धारा वाही परिनालिका के स्वप्रेरण गुणांक, इसमें एक स्वप्रेरण गुणांक है और एक आपका अन्योन्य प्रेरण गुणांक भी है, दोनों इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है ना, तो कर लीजिएगा। इसके बाद देखो लेंज का नियम आपका हो गया। प्रत्यावर्ती धारा चैप्टर पर देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, इसमें आपको तैयार करना है प्रत्यावर्ती धारा का वर्ग माध्य मूल मान, ठीक है ना, I R M S, चाहे धारा के लिए हो रूट मीन स्क्वायर वैल्यू या वोल्टेज के लिए, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट। तो भाई देखो डेरिवेशन तो एक जैसा है, सॉल्व करने का तरीका एक ही है, वी की जगह पर आई हो जाएगा, है ना, इतना डिफरेंस है। तो एक तैयार कर लो, दोनों आपको उसी में तैयार हो जाएगा। ट्रांसफार्मर से आपका पाँच नंबर क्वेश्चन बनेगा। ट्रांसफार्मर क्या होता है, ट्रांसफार्मर के प्रकार होगा, इसके कार्य कैसे कार्य करता है, कार्यविधि हो गया, है ना, सिद्धांत हो गया, पूरा चित्र के साथ ये पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा, तो इसको मैं करा दूंगा आपको, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपकी बुक में भी होगा तो तैयार कर लो, बाकी नोट्स में आपको मिल ही जाएगा। एलसीआर परिपथ एल आपका क्या है, स्वप्रेरकत्व प्रेरकत्व हो गया, सी संधारित हो गया, आर आपका प्रतिरोध हो गया। तीनों अगर श्रेणी क्रम में जुड़े हैं तो आपको इसकी प्रतिबाधा और कालांतर का सूत्र ज्ञात करने के लिए आपका ये डेरिवेशन कई बार आया है। अगला क्वेश्चन अगले चैप्टर से वैद्युत चुंबकीय तरंग। देखो विस्थापन धारा क्या है, एम्पियर मैक्सवेल का परिपथीय नियम, एक्स किरणों के दो प्रमुख उपयोग, और इसके बाद है विद्युत चुंबकीय तरंगें क्या होती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है मैक्सवेल के विद्युत चुंबकीय तरंग का सिद्धांत और इसकी व्याख्या। ये आपको इतने क्वेश्चन 26 यहाँ तक हो चुके हैं। अगली सेकंड बुक यहाँ से स्टार्ट होती है और सेकंड बुक में देखो तैयार करना है किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिक यंत्र में आपको पहला क्वेश्चन जो कि है पूर्ण आंतरिक परावर्तन से आप क्या समझते हैं, लेंस मेकर सूत्र यानी इसे लेंस निर्माता सूत्र भी बोलते हैं। खगोलीय दूरदर्शी का किरण आरेख खींचिए तथा आवर्धन क्षमता का सूत्र ज्ञात कीजिए। इसके बाद क्रांति कोण प्रकाश का परावर्तन, ये तो छोटी छोटी परिभाषाएं हैं, ये पूछी जाएंगी। इसके बाद अगला है तरंग प्रकाशिकी, और तरंग प्रकाशिकी में ध्यान देना वेव ऑप्टिक्स में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा ये पहला वाला। हाइगेंस की द्वितीयक तरंगिकाओं से प्रकाश के परावर्तन और अपवर्तन की व्याख्या। देखो यहां पर हाइगेंस की द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर क्वेश्चन पूछेगा, प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन। देखो दो में से एक आएगा, दोनों नहीं आएंगे, दो में से कोई एक आएगा, या तो परावर्तन के लिए पूछ लेगा या तो अपवर्तन के लिए। और आपका क्वेश्चन जो होगा पूरा ये चार से पांच नंबर का होगा, ठीक है, काफी महत्वपूर्ण है। व्यतिकरण विवर्तन में अंतर पूछता है, ठीक है ना, अंतर वाला क्वेश्चन ये आपका पहला एक फंसा है। इसके बाद आपका संपोषी विनाशी व्यतिकरण के लिए शर्तें, ब्रूस्टर का नियम, ठीक है ना, एन बराबर टेन I P आपने पढ़ा भी होगा। इसके बाद विकिरण तथा द्रव्य की द्वैत प्रकृति में देखो देहली आवृत्ति क्या होती है, प्रकाश वैद्युत प्रभाव, ये, ये तो मैंने आपको बताया है, है ना, धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित कराना। इसके बाद डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य के लिए सूत्र, आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण और कार्यफलन, ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद परमाणु चैप्टर में आ जाओ। परमाणु में देखो हाइड्रोजन परमाणु के लिए बोहर की परिकल्पनाएं, हाइड्रोजन का परमाणु मॉडल आपने पढ़ा होगा ना, बोर का परमाणु मॉडल नाइन्थ में आप पढ़ते आ चले आ रहे हैं, ये काफी महत्वपूर्ण है। रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल और हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के लिए श्रेणियां। तो इस चैप्टर से जो आपका ये वाला क्वेश्चन है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, इसमें देखो आपको पूछेगा लाइमन श्रेणी, बामर श्रेणी, पार्सन श्रेणी, ब्रैकेट श्रेणी, फुंड श्रेणी, पांच श्रेणियां हैं टोटल, कितनी, पांच, और पांचों आपका मिलाकर आएगा पांच नंबर का ये क्वेश्चन, तीन से पांच नंबर में पक्का पूछेगा, तो इसको प्लीज कर लेना, ये इस चैप्टर से एकदम हाईलाइटेड क्वेश्चन है आपका, ठीक है ना, तो कर लीजिएगा। इसके बाद नाभिक देखो, नाभिक चैप्टर से आपका नाभिकीय संलयन, परमाणु द्रव्यमान मात्रक जो कि मैंने बताया ए एम यू, ठीक है ना, इसके बाद यहाँ पर समस्थानिक, समभारिक, समन्यूट्रॉनिक, इनको उदाहरण के साथ। तो ये आपको मैंने यहाँ पर 46 जो है पूरे क्वेश्चन बता दिए। और अगर इतना तैयार कर लेंगे तो भाई फेल होने का तो कोई चांस ही नहीं, फुल गारंटी के साथ ये क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ अगर आप इतने तैयार करके जाते हैं। बाकी अगर अच्छे नंबर चाहिए तो भाई न्यूमेरिकल हो गया, और आपको कुछ और क्वेश्चन है जो कि मैं आपको चैनल पर अभी प्रोवाइड कराऊंगा। अभी तो एग्जाम अभी आया नहीं, तो लगातार आपकी तैयारी मैं कराता रहूंगा इसी चैनल पर। तो नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, ठीक है। बाकी आपको अगर, अ, नोट्स चाहिए हैंड रिटन ऑल सब्जेक्ट का इसी प्रकार से, तो आप दिए गए इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं जो आपको स्क्रीन में दिख रहा है। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।